महाभारत में जब भी Ashwatthama का जिक्र आता है, उन्हें गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र और ऋषि भारद्वाज के पोते सात चिरंजीवियों में से एक माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि उन्हें भगवान शिव से अमरता का वरदान प्राप्त था। ये सात चिरंजीवी कौन हैं, इनका जिक्र हमने अपनी पिछली एक वीडियो भगवान परशुराम को क्यों छोड़नी पड़ी धरती में किया है, आप उसे देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel One Stop Stories में। सुस्वागतम। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। वीडियो के अंत में हमने अपने बचपन में जो कुछ सुना उसका भी जिक्र किया है, तो अंत तक बने रहें। जैसा कि हम सभी ने कहीं ना कहीं सुना ही है कि Ashwatthama आज भी जिंदा हैं, तो चलिए आज इसी विषय पर प्रकाश डालते हैं। महाभारत के युद्ध की समाप्ति के बाद कौरव और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र Ashwatthama ने छल से पांडवों के पुत्रों का वध किया था। उनके इस पाप की सजा वह आज तक भुगत रहे हैं। माना जाता है कि आज भी Ashwatthama जीवित हैं और दर दर भटक रहे हैं। Ashwatthama ने अपने पिता गुरु द्रोण की मौत का बदला लेने के लिए बहुत ही गलत काम किया था। महाभारत का युद्ध समाप्त होने के बाद Ashwatthama ने अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बालक पर ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करके उसकी हत्या कर दी। तब भगवान श्री कृष्ण सबसे अधिक क्रोधित हुए थे और उन्होंने कहा था कि तुमने एक अजन्मे बच्चे की हत्या की है, यह घोर पाप है। और उन्होंने Ashwatthama के माथे से मणि को निकाल लिया और श्राप दिया कि तुमने अपना जन्म तो देखा है, मृत्यु को कभी नहीं देख पाओगे। जब तक सृष्टि रहेगी तुम जियोगे और कष्ट भोगोगे। पौराणिक मान्यताओं में यह बताया गया है कि करीब पाँच हजार साल से Ashwatthama यूं ही धरती पर भटक रहे हैं और भगवान श्री कृष्ण के ही श्राप का नतीजा है कि उन्हें आज भी मध्य प्रदेश के एक किले में देखे जाने का दावा किया जाता है। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर शहर से करीब बीस किलोमीटर दूर asirgarh ka qila है। यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि Ashwatthama आज भी इस किले में भगवान शिव की पूजा करने आते हैं। यहाँ के लोग Ashwatthama से जुड़ी कई दंत कथाएं भी सुनाते हैं। यह कहते हैं कि Ashwatthama को जिसने भी देखा वह या तो जिंदा नहीं बचा या फिर उसकी मानसिक स्थिति सदैव के लिए खराब हो गई। उनके बारे में यह भी कहा जाता है कि Ashwatthama पूजा करने से पहले किले में स्थित तालाब में स्नान भी करते हैं। इतना ही नहीं, जबलपुर में नर्मदा नदी के गौरी घाट के किनारे भी Ashwatthama को देखे जाने की बातें कही जाती हैं। स्थानीय लोगों का तो यहाँ तक कहना है कि Ashwatthama अपने घाव से बह रहे खून को रोकने के लिए कभी-कभी हल्दी और तेल मांगते हैं। हालांकि इस संदर्भ में कोई प्रमाण आज तक नहीं मिल पाया है, लेकिन इस तरह की बातें यहाँ पर लंबे समय से चल रही हैं। मैंने अपने बचपन में क्या सुना वो भी बताती हूँ। मेरी बड़ी बहन जब अपनी हायर स्टडी के लिए हरिद्वार गई तो वो भी बताती थी कि वहाँ हॉस्टल के बॉयज़ बताते थे कि यहाँ के जंगलों में Ashwatthama को कुछ लड़कों ने देखा है।
तो इस तरह की बातें और भी कई जगह सुनने को मिलती हैं, जैसे कि यूपी के ही लखीमपुर खीरी में ललौटीनाथ मंदिर है, वह भी काफ़ी पुराना मंदिर है। वहाँ भी सुना है कि Ashwatthama आते हैं और पूजा करते हैं। मैं खुद लखीमपुर से हूँ, लेकिन कभी इस मंदिर में जाना नहीं हो पाया। हाँ, अब बहुत इच्छा है कि वहाँ जाऊँ। जब कभी जाना होगा तो वीडियो बनाकर ज़रूर लाऊंगी आप लोगों के लिए। आपका क्या कहना है इस बारे में? क्या आपने भी Ashwatthama के जीवित होने की बातें कहीं सुनी है? अगर हाँ तो हमें भी कमेंट सेक्शन में बताइए आपने क्या सुना है। और हाँ, अगर आप में से कोई यूपी से है तो ज़रूर बताएं। अगर कोई ख़ास लखीमपुर से है तो भी प्लीज़ ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। तो आज के वीडियो को देते हैं यहीं विराम, फिर मिलते हैं किसी कहानी या जानकारी के साथ। तब तक खुश रहें, खुशियां बांटें, अपनों का साथ और प्यार आपको हमेशा मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर बिना कहे कर दिया करें प्लीज़। अगर आप नए हैं और आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली हर वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.